बिना किसी लहसुन, प्यास, हल्दी, गरम मसाला और चाट मसाले के बनाई ये बहुत ही जादा टेस्टी और उद्दा पनीर की रेसिपी, यहाँ ये व्रत की स्पेशल रेसिपी है, महाशी वरात्री में भी आप खा सकते हैं, हाँ कुटो नमक नहीं काते हैं तो उसको आप इ दाल दिया, और उसको महीन महीन किसी भी शेप में कट करके आप डाल सकते हैं, इसके लिए कोई बात देता नहीं है, जब यह थोड़ा सा भून जाए, यानि अगर आप उसको फ्राई करना चाहिए तो फ्राई भी कर सकते हैं, थोड़ा सा पिंक कालर का हो जाए, तब इसमे जाए, और थोड़ा सा कम मिर्च डालिए, उसके बाद नमक, यानि सेथा नमक, जो अब रत में अगर खाते हैं, तो जालिए, नहीं खाते हैं, तो फिसकी भी कर सकते हैं, फिर आप जार में एक टमाटर लीजिए, उसको कट कर दीजिए, और धन्या की पत्ती थोड़ी से ल इना पानी डाले, और फिर आप देखिए, इस पून से उठाकर में दिखा रहे हैं, इस तरह का यह पेस्ट हो जाएगा, इस पेस्ट को इसमें डाल देंगे, और फिर इसको हम लो फ्लेम पर चलाएंगे, खुब अच्छे थोड़ी दिर चलाएंगे, जब इसको पूरी तर और उसके बाद इसको फटा फट यह बन जाती है, इसमें थोड़ा सा नीम बू डालेंगे, कट करके, अब हम इसको थोड़ी दर फूनेंगे, उसके बाद इसको इस कंसिस्टेंसी पर रोग देंगे, और जब यह हो गया, तो इसको निकालेंगे बहुत ज़्यादा टेस्ट